हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं लेके आऊँ आपके लिए एक अनदर वीडियो। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं कि एक लोन का Settlement कराना सही है या एक Loan ka payment ना करना सही है। आज से करीबन तीन महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी Settlement से रिलेटेड, जहां पर मैंने ये बताया था कि कैसे मैंने खुद जो है अपने क्रेडिट कार्ड का Settlement कराया और कितना टाइम लगा मेरे को Settlement कराने में, वो सारी जानकारी जो है मैंने उस वीडियो पे दी थी। तो करीबन करीबन एक लाख लोगों ने उस वीडियो को देखा भी और काफ़ी लोगों ने मेरे को इंस्टाग्राम पे और उसी वीडियो पे कमेंट करते हुए बोला कि सर अगर मैं पेमेंट नहीं करता हूँ या मैं Settlement करा लेता हूँ तो इस दोनों में क्या डिफरेंस है। मतलब एक जगह मैं गायब हो जाता हूँ, बैंक का फ़ोन रिसीव नहीं करता और जो है मैंने उसकी पेमेंट ही नहीं की, या एक जगह मैंने उसका Settlement करा लिया, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप एक पेमेंट नहीं करते हैं और एक का Settlement करा लेते हैं तो क्या प्रॉब्लम आपको होगी या क्या आपके cibil में इम्पैक्ट होगा, वो आज मैं आपको क्लियर करने वाला हूँ। तो एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊंगा और साथ ही साथ प्रूफ भी दिखाऊंगा कि कैसे जो है आपके cibil में किस तरीके की एंट्री जाती है अगर आप पेमेंट नहीं करते हैं या अगर आप Settlement कराते हैं। तो फर्स्ट सिनेरियो लेके चलते हैं कि मान के चलिए कि आप हैं, आपने क्या किया कि एक बैंक से जो है लोन लिया दो लाख रुपए का और आपने कुछ महीने पेमेंट करके बैंक को फिर है पेमेंट ही नहीं की और आप हो गए गायब और आपने जो भी बकाया अमाउंट था वो पे नहीं करते हुए एक साल, दो साल, पाँच साल तक, मतलब दस साल हो गए, पाँच साल हो गए, आपने जो है पेमेंट ही नहीं की, आप हो गए गायब, आपको लोन की ज़रूरत ही नहीं पड़ी पाँच साल तक, छः साल तक, छः सात साल के बाद पड़ भी गई। अब एग्जाम्पल मैंने आपको दिया। अब दूसरा सिनेरियो लेके चलते हैं जहाँ पर आपने Settlement करा लिया, आपने पाँच महीने छः महीने जो है पेमेंट की, फिर उसके बाद जो है आपने पेमेंट ही नहीं की और बाद में बैंक को आपने बोला कि मेरे को एक लाख रुपए नहीं है मेरे पास पे करने के लिए, आप पचास हज़ार रुपये देके या चालीस हज़ार रुपये देके आपने उस अमाउंट का Settlement करा लिया। एक लाख रुपए का जहाँ पर बैंक को आपको देना था वहाँ पर पचास हज़ार रुपये देके चालीस हज़ार रुपये देके आपने Settlement करा लिया। तो दोस्तों cibil के पॉइंट ऑफ व्यू पे देखिए कि आपके cibil पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देखिए, जब मैंने खुद जो अपने क्रेडिट कार्ड का Settlement कराया था तो उस केस में जितने दिन डिले में करते जाता था तो वो सारे डिले आपको दिख रहे होंगे। एक सौ नब्बे मतलब one ninety three days last maximum जो आपको दिख रहा होगा, या जितने भी दिन मैंने आपको, आ, जितने दिन मैंने डिले किए वो सारे डिले आपको दिख रहे होंगे। और उसके ऊपर आप देख पा रहे होंगे कि सारे जीरो जीरो दिखा रहे हैं, मतलब वो एक जगह फ्रीज हो गया। जहां मैंने Settlement कराया, जितने दिन मैंने डिले किया वहां तक वो आपको दिखा रहा होगा, वो एक तरीके से फ्रीज हो गया। जहां पर मैंने बैंक को समझौता करके कुछ भी अमाउंट जो है पे करके मैंने समझौता कर लिया, बैंक से जो है Settlement करा लिया और मेरे cibil में जो है वो एक, एक एंट्री चलेगी, नेगेटिव एंट्री चलेगी जहाँ पर मैंने Settlement करा लिया। आप देख पा रहे होंगे वो एंट्री भी कि जहाँ पर मैंने Settlement कराया। पहला कि जितने दिन डिले करता रहा वो सारे डिले मेरे cibil पे अपडेट होते रहे। Settlement का केस बता रहा हूँ कि जहाँ मैंने Settlement कराया और एक टाइम पे आके वो फ्रीज हो गया। फ्रीज हो जाने के बाद आप ऊपर देख रहे होंगे जीरो, जीरो का मतलब हुआ कि डिले नहीं है, फ्रीज हो गया वो मेरा वहाँ पर कि इतने दिन का डिले है और मैंने उस कार्ड का Settlement कराया, वो Settlement की एंट्री चली गई। अमाउंट भी था पहले, अमाउंट अब वो हट चुका है, लेकिन जो Settlement मैंने कराया वो एंट्री अभी भी है।
सेकंड सिनेरियो में मैंने बता दिया कि जहाँ पर मैंने Settlement कराया और जितने दिन का डिले था और जितना मेरा आ, मतलब जो एंट्री थी नेगेटिव एंट्री वो यहाँ पर अपडेटेड हो गई। पेमेंट नहीं करने केस में पेमेंट आपने नहीं की, आप गायब हो गए। अब उस केस में समझिए कि आपके cibil में जितने दिन यहाँ पे आप मेरे को डिले देख रहे थे, अब ये डिले तो मेरा तब हुआ कि जब मैंने Settlement करा लिया, ये फ्रीज हो गया। लेकिन जहाँ पर मैंने पेमेंट नहीं करूँगा तो ये बढ़ता जाएगा, दिन बढ़ता जाएगा, चाहे इसमें एक हज़ार दिन तक के भी मैंने देखे हैं लोगों के cibil पे अपडेटेड रहते हैं, दो दो हज़ार तक, ये जितने दिन डिले करते जाएंगे वो दिन जो है अपडेटेड होते जाएंगे cibil में, जहाँ पर आप पेमेंट नहीं कर रहे हैं। और साथ ही साथ जितना पेमेंट आपने नहीं किया है वो आपके cibil में ओवरड्यू के तौर पे दिखाता रहेगा। अब Settlement केस में क्या हुआ कि मेरा cibil जो है वो फ्रीज हो गया, मैंने जितने दिन पेमेंट नहीं की वो वहीं पर जाके रुक गया और साथ ही साथ एक नेगेटिव एंट्री चली गई कि मैंने उस कार्ड का या उस लोन का Settlement कराया। Settlement केस में क्या होता है दोस्तों कि आप उसको बाद में जाके अच्छे तरीके से मतलब उसको जो है एफडी अगेंस्ट क्रेडिट कार्ड लेके या गोल्ड लोन लेके आप धीरे धीरे करके अपना cibil को इंप्रूव कर पाएंगे। लेकिन जहां आपने पेमेंट नहीं की, आपने सोचा कि कोई बात नहीं, मैं क्या हो जाएगा, पेमेंट नहीं कर रहा, बैंक तो कुछ भी नहीं करेगा, मैंने तो मेरा खुद लोन लेना था मैंने ले लिया, अब पेमेंट नहीं की। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे कि वो cibil में कुछ भी नहीं होगा, लेकिन वो जितने दिन डिले करते जाएंगे वो अपडेट होता जाएगा। जितने दिन डिले करेंगे, चाहे पाँच साल तक नहीं करेंगे, पाँच साल तक वो दिखाता रहेगा। ओवरड्यू के तौर पे भी वो amount आपका दिखाता रहेगा। Settlement का फ़ायदा ये हुआ दोस्तों कि Settlement आपने करा ली तो उस केस में क्या होता है कि आप लोन मतलब F D against credit card लेके या आप जो है गोल्ड लोन लेके अपने cibil को धीरे धीरे करके सुधार पाएंगे। एक Settlement कराने में आपकी वो रुक जाती है कि आपने जो है इतने दिन ही डिले किया है, लेकिन जहाँ पर आप पेमेंट नहीं करते हैं वो बढ़ता जाता है, वहाँ पर आप अपने cibil को जो है सुधार भी नहीं पाएंगे। आप सोचेंगे कि मैं F D against credit card ले लेता हूँ या गोल्ड लोन ले लेता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप वो ले भी लेते हैं, अगर आप उसको सुधार भी देंगे या पेमेंट भी आप करेंगे, लेकिन जो आपका पिछला ओवरड्यू बचा हुआ था या जितने दिन आप उसका पेमेंट नहीं कर रहे हैं वो सुधरने ही नहीं देगा। पहली बात तो आपका जो cibil है, जहाँ पर Settlement करा लेते हैं वो फ्रीज हो गया और उसके बाद आपने जो है F D against credit card ले लिया या गोल्ड लोन ले लिया, तो वो आपका cibil जो है वो धीरे धीरे करके इंप्रूव होगा। और मैंने एक वीडियो भी बनाई थी कि कैसे जो है Settlement कराते वक्त मेरा cibil जो है वो 640 हो गया था 784 से। 640 cibil को मेरे को जो है 771 करने में दो साल का करीबन करीबन टाइम लग गया। तो Settlement केस में क्या होता है दोस्तों कि आपका cibil तो है फ्रीज हो जाता है, मतलब एक तरीके से cibil तो डाउन होता ही है, साथ ही साथ जितने दिन डिले होता है वो भी रुक जाता है और बस एक नेगेटिव एंट्री चली जाती है, लेकिन सुधारने का आपको जो है मौका मिल जाता है। लेकिन जहां पर आप पेमेंट नहीं करते हैं, सोचते हैं कि मेरे को क्या हो जाएगा, मैं पेमेंट नहीं करूंगा, तो उस केस में जब आप पाँच साल के बाद या दस साल के बाद लोन लेने के लिए जाएंगे और बैंक आपका देखेगा आपके cibil में तो ओवरड्यू दिखा रहा है, आपने कहीं पर जो है पेमेंट नहीं किया, आपने डिफॉल्टर किया है, आप कहीं के डिफॉल्टर है किसी बैंक के, तो उस केस में बैंक बोलेगी जाके उसका पहले पेमेंट करके आओ, तब जो है आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करना।
आपका cibil जो है जहाँ पर पेमेंट आप नहीं करते हैं वो तो ख़राब होता ही होता है, साथ ही साथ आपका cibil सुधारने का आपको मौका नहीं मिलेगा। मौका तब मिलेगा जब आप लोन के लिए अप्लाई करेंगे और आपको पता चलता है कि मैंने जो है मैंने गलती जो की है अब उसको मैं कैसे ठीक करूँ। आप क्या करेंगे, आप पाँच साल पहले जहाँ पर आपको बैंक कह रही थी कि आप पचास हज़ार रुपये दे के आपको ऑफर दे रही थी कि एक लाख रुपए का अमाउंट पे नहीं कर पा रहे हैं, आप पचास हज़ार रुपये पे करके Settlement करा लो। आपने Settlement नहीं कराया तो ज़रूरी नहीं कि पाँच साल के बाद आप जब लोन लेने के लिए जाएंगे तो बैंक आपको बोलेगी वही पचास हज़ार रुपये पे करके आप जो है अपना cibil को ठीक कर सकते हैं। नहीं, बैंक आपको बोलेगी आज तक का इंटरेस्ट दो, नहीं तो जो भी पेनल्टी चार्जेस है वो सारा चीज़ आपको लगा के वो पचास हज़ार का दो लाख बना के आपको बोलेगी आप इसको पे करो। तो आपको जब बैंक ऑफर कर रही थी Settlement के लिए तो हमने Settlement नहीं कराई, हमने क्या करा कि पेमेंट ही नहीं करूँगा मैं, तो पेमेंट नहीं करूँगा तो उस केस में जब पाँच साल के बाद छः साल के बाद लोन अप्लाई करने जाएंगे तब आपको बहुत परेशानी होगी। तब आप ये सोचेंगे कि मैंने क्यों नहीं उस टाइम में Settlement कराया। तो Settlement करा ले में दोस्तों यही आपको फ़ायदा हो जाता है कि आप जो है आपका cibil गिरता ही गिरता है, लेकिन वो एक टाइम पे गिर के रुक जाता है। और साथ ही साथ जितना दिन आपने डिले किया है वो एक फ्रीज़ हो जाता है कि आपने पचास दिन पेमेंट नहीं की, एक सौ बीस दिन पेमेंट नहीं की, वो एक जगह आके फ्रीज़ हो जाता है। लेकिन जहाँ पर आप पेमेंट नहीं करते हैं वो बढ़ता जाता है, जितने दिन डिले करते जाएंगे वो दिखाता रहेगा कि इतने दिन आपने डिले किया है। और साथ ही साथ वो ओवर ड्यू के तौर पे उतना पूरा अमाउंट यहाँ पर जीरो दिखा रहा होगा, लेकिन आपका टोटल अमाउंट जितना आपने पे नहीं किया है वो दिखाता रहेगा। Settlement कराने के बाद आप जो है उसको धीरे जल्दी जल्दी रिकवर कर सकते हैं, मतलब एक साल दो साल के बाद उसको रिकवर कर सकते हैं, लेकिन ओवर ड्यू में रिकवर इतने जल्दी नहीं होता है। ओवर ड्यू का मतलब कि जहाँ पर आपने पेमेंट ही नहीं की, गायब हो गए, गायब हो गए तो उस केस में पाँच साल के बाद जहाँ पर आप मतलब जहाँ पर पाँच साल पहले आपने जो पचास हज़ार रुपये का आपको पेमेंट करने के लिए बैंक कह रही थी, ऑफर दे रही थी, आपने जो है पेमेंट नहीं किया, अब पाँच साल के बाद आपको बैंक कह रही है दो लाख रुपए पे करो, तो आपको लोन की ज़रूरत है, अब वो दो लाख रुपए पे करेंगे तो ज़रूरी नहीं कि आज ही आप पे, पेमेंट की और अगले दिन आपका cibil जो है वो सौ या मतलब पाँच सौ या छः सौ या जो भी cibil है वो आपका एट हंड्रेड प्लस हो जाएगा। ज़रूरी नहीं है, आपको टाइम लगेगा और काफ़ी टाइम लग जाएगा उसको सुधारने में। तो Settlement का ऑप्शन जो होता है सबसे बेस्ट होता है। अगर आप सोचेंगे तो आपको खुद समझ में आएगा कि Settlement करा लेने से, अगर मान के चले बैंक से समझौता करा लिया तो कम से कम आपके पास टाइम रहेगा, आप उसको धीरे धीरे करके रिकवर कर सकते हैं। लेकिन बैंक को पेमेंट अगर आप नहीं करेंगे तो आपको ही बाद में प्रॉब्लम होगी। फिर आप सोचेंगे कि मैं कहाँ फंस गया, मेरे को पेमेंट पहले Settlement करा लेना चाहिए था। उसके बाद आप F D against credit card लो या आप जो है गोल्ड लोन लेके अपना cibil जो है वो धीरे धीरे करके इंप्रूव कर पाओगे। लेकिन आप जहाँ पेमेंट नहीं करते हैं तो बैंक की नज़र में तो डिफ़ॉल्टर हो ही जाते हैं। Settlement केस में भी डिफ़ॉल्टर हैं, लेकिन उसमें जो है चांसेस होते हैं कि आपका cibil ठीक हो जाएगा। लेकिन जहाँ पर आप पेमेंट नहीं करते हैं वो ओवर ड्यू के तौर पे, और जितने दिन डिले करते जाते हैं वो डिले आपके cibil पे एज it is बना रहता है। और फिर जब लोन लेने के लिए जाएंगे तो आप परेशान होंगे। फिर यही जो आजकल फर्जी ऐप आ गए हैं, कहीं ना कहीं फंस जाते हैं लोन लेने के चक्कर में कि मेरे को कहीं ना कहीं से लोन मिल जाए, मैं cibil ठीक नहीं है। आप ये सोचते हैं कि मेरे को cibil ठीक नहीं है, मैं कहाँ से लोन लूँ।
तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम आती है। तो अगर मोरल ऑफ द स्टोरी यही है कि अगर आपके पास पेमेंट है या कुछ भी है तो Settlement करा लेना ही सही है। अगर आप पेमेंट नहीं करते हैं तो बाद में जो है आप ही को प्रॉब्लम होगी और फिर आप ये सोचेंगे कि कहाँ मैं फंस गया और उसी टाइम में मेरे को Settlement करा लेना चाहिए था। Settlement करा भी लेते हैं तो F D against credit card या गोल्ड लोन लेके आप धीरे धीरे करके जो है cibil को रिकवर कर सकते हैं, लेकिन जहाँ पर पेमेंट नहीं करते हैं उस केस में आपको जो है प्रॉब्लम होती है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।